दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये बैकग्राउंड डाटा व्हाट्सएप का क्या होता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपके, आपका फ़ोन हो सकता कोई और हो, तब भी आप जब अपने फ़ोन में यहाँ पे व्हाट्सएप पर टैप करेंगे और यहाँ पर ऐप इन्फो में जाएंगे तो आपको एक मोबाइल डाटा एंड वाईफाई का ऑप्शन दिखाएगा, जिस पे आप क्लिक करेंगे तो आपको बैकग्राउंड डाटा का ऑप्शन दिखा देगा। अब जैसे ये रेडमी का फ़ोन है तो इसमें दूसरी तरीके से देखते हैं। इसमें जाएंगे आप सेटिंग्स में, सेटिंग्स में जाने के बाद आप यहाँ पे कनेक्शन एंड शेयरिंग पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे डाटा यूसेज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ढूंढ लेना है व्हाट्सएप, ये रहा व्हाट्सएप, इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपको बैकग्राउंड डाटा का एक ऑप्शन दिखा देगा। ओके, ये क्या होता है देखिए, बाय डिफ़ॉल्ट आपके में ये ऑन ही होगा, ठीक है। जब ये ऑन होता है तो सिंपली व्हाट्सएप जो है आपका वो बैकग्राउंड में आपका डाटा यूज़ कर सकता है। अब बैकग्राउंड क्या होता है, जैसे आप व्हाट्सएप नहीं चला रहे, ठीक है, आप कोई और ऐप चला रहे हैं, मान लेते हैं यूट्यूब आप चला रहे हैं, बट व्हाट्सएप पर कोई मैसेज आता है तो आपको तुरंत दिखा देता है, ठीक है। ये तभी हो पाता है जब व्हाट्सएप बैकग्राउंड में आपका डाटा जो है वो यूज़ करता है, क्योंकि किसी ने आपको मैसेज भेजा, व्हाट्सएप आपका डाटा यूज़ नहीं करेगा तो आपको मैसेज कैसे रिसीव होगा, ठीक है। तो ये बैकग्राउंड में यूज़ कर लेता है डाटा। अगर आप इसको यहाँ पे बंद कर देंगे तो वो जो है व्हाट्सएप आप बैकग्राउंड में आपका डाटा यूज़ नहीं कर पाएगा। तो अगर कोई भी आपको मैसेज भी भेजेगा तो आपको कोई नोटिफिकेशन वगैरह आएगा ही नहीं, क्योंकि बैकग्राउंड में व्हाट्सएप डाटा आपका यूज़ ही नहीं कर पाएगा। जब आप व्हाट्सएप यहाँ पर जा करके खोलेंगे तब आपको मैसेजेस वगैरह दिखाएगा तुरंत। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।